में अपने नी और अपनी कसन के लिए गच्रे लिए जो की मेरे फेवरेट है बाद हम गए बंस रोट पर फूट सेंटर पर जहाँ पर बहुत जादा ही रश थी और बहुत क्राउट था वहाँ पर बहुत सारे लोग हमारे साथ ही वेटिंग में खड़े वे थे पर मैं तो फर्स टाइम गई हूँ तो मुझे पता नहीं था कि वहाँ पर टोकिन सिस्टम है आद इद पर ही जादा रश की वरह से टोकिन सिस्टम कर देते हैं वहाँ पर वो जो एक लेडी खड़ी थी वो टोकिन सबको देती जारी थी और उसके नहीं भी परसन की स्पेस खाली हो रही थी उस हिसाब से वो फैमनीज को अंदर भेज रहे थे आदा घंटा या पॉना घंटा खड़े होने के बाद हमें फाइनली अंदर जगा मिली थी किचन जो है वो आउटडोर किचन है सब कुछ बाहर बनता है और फिर इनके तीन फ्लोर्स हैं जहां पर इरियास बने हुए हैं चेर्स हैं और वो टोटली फुल थे और इतनी तेर खड़े वने के बाद हमें अंदर जाने का मौका मिला था इसके सामने ही जो फेमस कराची हलीव है वो भी इसके सामने ही बंस रोट पर जो है वो इसके सामने ही है और यह टोटली पूरा एरिया जो है लोगों से भरा हुआ था बहुत जादा ही रश्ट था क्योंकि हां के खाने बहुत जादा फेमस भी हैं और टेस्टी भी अधिनली इतनी देर खड़े होने के बाद हम अंदर आ ही गए दाने की दस मिनिट बाद हमें मेन्यू में मिल गया हूं मेरा ऑर्डर हमेशा सौर्टेड होता है जिंगर में जाओं मैं जिंगर ही ओर जिंगर ही ओर चाहे में दूसरी चीज़े ट्राइब करने के लिए बहुत ज्यादा टेस्टी बैलंस्ट मसाले बैलंस्ट ओइल एवरिटिंग वस बैलंस्ट और सबसे ज्यादा कि इतनी ज्यादा मिर्चों वाले नहीं थी ओईली भी बिल्कुल नहीं थी तो जो लोग डाइट पर है वो भी आराम से एक दिन तो खाई सकते हैं काफी टेंड और चिकन की पीस थे वो बिल्कुल एक ही पीस था और बहुत साथा क्रिस्पी था और चिकन काफी कम था उसमें और टेस्ट वाइस भी कुछ खास नहीं था अकॉर्डिंग टू मी 480 में वर्थिट नहीं था हो गई है हमने बाते करते करते फिर से सुभा कर दी थी और आज फिर हमने सोचा है हलवा पूरी मंगवाने का बर्थ हमारे साथ एक सीन हो गया है हलवा पूरी हम जिस कजन से मंगवाते हैं वो सो गया था तो दूसरा कजन जाग रहा था तो हमने उससे मंगवाई और उसको पता नहीं था कि हम कहां की हलवा पूरी खाते हैं बेसिकर हमें like share and subscribe to my channel alaafis